कुछ दिन पहले कांग्रेस के दिग्गज नेता कमलनाथ के बीजेपी में जाने की चर्चाएँ चल रही थीं, लेकिन अब कमलनाथ वापस एक बार फिर बीजेपी पर निशाना साधते हुए दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने दावा किया है कि मध्य प्रदेश की मोहन सरकार एक बार फिर से 5000 करोड़ कर्जा लेने जा रही है। उन्होंने अभी दावा किया है कि सरकार ने दो महीने में ही 17,500 करोड़ का कर्जा ले लिया है। कमलनाथ के इस बयान पर भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता राजपाल सिंह सिसोदिया ने पलटवार किया है। राजपाल सिंह ने कहा कि प्रदेश की जनता को आगे बढ़ाने, उनके आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने के साथ साथ उद्योग और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सरकार यदि कर्ज लेती है तो उसे अर्थशास्त्री भी गलत नहीं मानते हैं। उन्होंने कहा कि कर्जा उसी को मिलता है जिनकी साख होती है। मध्य प्रदेश सरकार की इतनी साख है कि सीमा के अंदर उन्हें कर्ज मिलने में कोई दिक्कत नहीं है। कांग्रेस केवल आरोप लगाना जानती है, प्रदेश चलाने का अधिकार केवल बीजेपी की सरकार के पास ही है।